लुए यह सिर्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् देखे जो प्रकाज संस्लेशन की क्रिया है प्रकाज संस्लेशन जो होता है वो जीवों के लिए बहुत ही महात्पूर प्रक्रिया है क्योंकि पौधे जो जन्त जीव जन्त होते हैं वो पौधों से डायरेक्ट और इंडायरेक्ट चाहें किसी प्रतेच या प्रतेच लोग से मोरink तो इसलिए जो प३रम से कुर्णती हैै मध्यूरम महादों को सबweed बिभाण सरनी किरीया कहती है हुआ है और दूसरा और और प्रकास सरी क्रिया नियर को र्था ज़ू क्या होती है और जो प्रकाशन क्रिया होती है उसके गर्वाइबनेट का सुद्धिकर्ण अब पहले देखते हैं भोजनेवा पाने पता है हम लोग को पता है कि प्रकाश संस्लेशन की क्रिया द्वारा जो अकार्वनिक पदार्थ होते हैं अकार्वनिक पदार्थ मिलकर कार्वनिक पदार्थ अर्थाद ग्लुकोज का निर्माण करते हैं जो अकार्वनिक पदार्थ हैं मियातिता है और की प्राफ़ इस नियुटार की प्रयाद्वारा 14 प्रता hmm और करदा है और केंफायद्थ न को ऑगांस कि प्राफ की प्राफ़ चंथों को और जम्य इस और स्थींद नकर अटकश्धित को आरा जया से झालो चलोज है या और वी चीजे बहती है तो उन सब्सकिभी प्राप्छ स्रीच में रुपांधरित होती है तो ररसायं को यही रसायनिक जब यही पेड़ पौधे करोणों वर्सों तक घूमी के नीचे दबे रहते हैं तो इनके जिवास्मी करन से पेड़ पौधों के जिवास्मी करन से क्या होता है कि पेट्रोलियम, कोईला और भी बहुत से उर्जा के साधन प्राप्त होते हैं तो जितनी भी पेड़ूलेयम है कोईला है यह चीजी जो प्राप्त होती है यह पेड़ बौधों से ही प्राप्त होती है क्योंकि उनमें प्रकास संचन स savoir होती है उसके द्वारा जो प्रकासिक उर्जा होती है, वो रासानी उर्जा के रोग जों में संचित होती है, जो हम लोगों को आपने चलकर जिवासमी खरण द्वारा एक पाल उर्जा के भंडाल के रोग में प्राप होती है. तिसरा अता है वायमडल का सुधे करण प्यूरिफिकेशन आप एटमास्ट्रिया, हम लोगों पता है कि प्रकास सरस्षर की क्रिया द्वारा आकसीजन मुख्त होती है, तो जब आकसीजन मुख्त होती है तो आकसीजन के द्वारा ही यह आकसीजन इस्टोमेटर द्वारा इसको आपको कापी पर लिखना भी है समझना भी है और अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो आप कमेंटर के कुछ सकते हैं आज के लिए बस इतना ही बाकी फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ तब तर के रिखेंगे